हम लोग क्या पढ़ रहे थे?
सांतत्य continuity.
continuity. कुछ सवाल डील हुई थी का पिछले क्लास में, लेकिन अब सवाल जो आगे पढ़िएगा continuity वाला सवाल को आगे पढ़ने से पहले पिछले वाला कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए।
हाँ चार गो।
तो ये जो टाइप हम लोग पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं continuity. और continuity का जो पहला टाइप है, ध्यान दीजिएगा, continuity का जो पहला टाइप है, तेरी के, continuity का जो पहला टाइप है, इस टाइप में आपको असंतत बिंदु पूछता है। समझ रहे हो? ये जो टाइप है पहला, इसमें हमें क्या पूछता है? असंतत बिंदु। और असंतत बिंदु ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं? किसी फलन की संतता की जांच करते हैं। किस पर? उस फलन के ब्रेकिंग पॉइंट पे। याद है ना आप लोग को? हम फलन के असंतत बिंदु ज्ञात करने के लिए उसकी संतता की जांच करते हैं। किस पर? ब्रेकिंग पॉइंट पे। और जब फलन असंतत हो जाता है तो वही ब्रेकिंग पॉइंट असंतत बिंदु होता है। समझ रहे हैं ना? वही ब्रेकिंग पॉइंट होती है असंतत बिंदु। अगर फलन संतत हो जाता है तो हम क्या लिखते हैं? इस फलन के असंतत का कोई बिंदु नहीं है। लेकिन यह सवाल वैसे, ये कॉन्सेप्ट वैसे सवाल के लिए अप्लीकेबल है जिसका ब्रेकिंग पॉइंट दिया हुआ है। याद है ना? अब ब्रेकिंग पॉइंट पहचानते कैसे हैं ये भी हम लोग पढ़ाई कर चुके हैं, समझ गए ना? किसी भी अंक को ब्रेकिंग पॉइंट कब कहेंगे? जब वही अंक दो जगह पे लिखा होगा तब। किसी किसी फलन में एक ब्रेकिंग पॉइंट होगा, किसी किसी फलन में दो, किसी किसी फलन में तीन। तो जितना ज़्यादा सवाल बनाएगा उतना ज़्यादा अनुभव होगी, समझ रहे हैं ना? तो आइए हम लोग बारी बारी से देखते हैं। तीन सवाल सॉल्व कर चुके थे, चौथा सॉल्व कर चुके, ये पांचवा सवाल देखिए तो सारे विद्यार्थी आप लोग सुनिएगा। ये हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, ध्यान यहाँ होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका, आपका फलन जो है कुछ ऐसा है, ध्यान दे देंगे आप लोग। एफ एक्स बराबर जो है वह है एक्स प्लस वन और एक्स स्क्वायर प्लस वन, याद है? और ये जो x प्लस वन जो है यह है x बड़ा या बराबर है एक के लिए और इसमें है x छोटा है एक के लिए। ध्यान दीजिएगा, यही ना आपका फलन है। इसका ब्रेकिंग पॉइंट कौन सा हुआ? यही ना ब्रेकिंग पॉइंट हुआ। ब्रेकिंग पॉइंट कौन हुआ? इसी को तो हम लोग कहते हैं breaking point. Breaking point, breaking point है तो ब्रेकिंग पॉइंट कितना हुआ? एक। तो हम एक के पर ना चेक करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले लिखते हैं x बराबर एक पर, और हमें पूछ रहा है क्या इस प्रश्न में? इसे में हमें पूछ रहा है असंतत बिंदु क्या होगी। ध्यान से देखिएगा, असंतत बिंदु क्या होगी पूछ रहा है। तो सबसे पहले x बराबर एक पर असंतत बिंदु ज्ञात करेंगे, एक, x बराबर एक पर हम चेक करेंगे। तो ये चेक करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एल एच लिमिट, समझ रहे हो ना? तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे एल एच लिमिट। तो स्टार्ट करते हैं, एल एच लिमिट बराबर, फार्मूला पता है ना आपको, limit x tends to a, a की जगह पे एक, अब माइनस देते हैं सर पे, याद है, और यहाँ पे क्या देते हैं फलन, ये रहा हम लोग का, ध्यान दीजिएगा।
Limit x tends माइन एक
फिर हम फलन का मान पुट करते हैं सूटेबल, एक्स टेंस टू एक माइनस, अब फलन चूज कीजिए, आपके पास फलन है दो, एक ये और एक ये, लेकिन एक माइनस का मतलब होता है एक से छोटा, तो एक से छोटा के लिए कौन सा फलन है, इसमें देखिए, इसमें x बड़ा है एक से और इसमें x छोटा है एक से, तो छोटा वाले के लिए कौन है माइनस, मतलब एक से छोटा वाले के लिए कौन है, ये फलन है, तो फलन आप चूज कीजिए x x square plus one, क्या फलन डाल दिए है ना, जैसे फलन डाले अब फलन का मान बैठा लीजिए, समझ रहे हैं ना, फलन का मान बैठा लीजिए, सॉरी लिमिट का मान बैठा लीजिए। तो लिमिट का मान क्या बैठाएंगे, अब लिमिट का मान बैठाओगे एक, ये माइनस मत बैठाइएगा, माइनस सिर्फ साइड दर्शाने के लिए है, तो एक्स की जगह पे एक बैठाइए तो कितना होगा, एक का स्क्वायर प्लस एक, आपको बराबर करके टू नहीं हो जाएगी, टोटल हो जाएगा टू। तो एल एच लिमिट कितना निकला आपका, एल एच लिमिट कितना निकला टू। अब आर एच लिमिट, तो सीधे लिखेंगे अब आर एच,
सर जी मतलब हम बोले जो मतलब ब्रेकिंग पॉइंट रहेगा एक्स के जगह पर ब्रेकिंग पॉइंट देंगे।
हाँ अब एक्स नहीं एक जगह पे ब्रेकिंग पॉइंट देंगे, समझ रहे हैं ना। अब आर एच लिमिट देखते हैं, तो आर एच लिमिट कितना है ध्यान दीजिएगा, R H limit same to same, limit x tends to a, a का मतलब एक, एक्स टेंस टू ए और यहाँ पे प्लस डालते हैं, क्यों, ताकि प्लस वाला साइड हम ले पाए, यही ना है। अब आगे बढ़ाइए आप इसको, limit x tends to a plus, और आप फलन चूज करके डालिए, तो छोटा के लिए ये था तो बड़ा के लिए यही ना होगी हो। अब फलन डालिएगा आप एक्स प्लस वन, ध्यान से देखिएगा एक्स प्लस वन। अब आप लिमिट पुट कर लीजिए, एक पुट करिए, प्लस को मत देखिएगा ध्यान, क्योंकि प्लस सिर्फ साइड दर्शाने के लिए है। अब एक बैठाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक प्लस एक बराबर दो, तो आर एच लिमिट कितना निकला दो, एल एच लिमिट कितना निकला दो, मतलब एल एच लिमिट भी और आर एच लिमिट अभी तक बराबर है।
दो
तो अब क्या निकालेंगे, तो अब लिखेंगे ना, अब हम लोग क्या निकालेंगे फलन का मान, मतलब एफ एक, एक ना, एफ एक पर ना निकाल रहे हैं, एफ एक, तो फलन का मान किस पर निकालते हैं, छोटा के लिए कि बराबर के लिए कि बराबर वाला,
फलन का मान बराबर के लिए। बराबर के लिए।
छोटा के लिए एल एच लिमिट, बड़ा के लिए आर एच लिमिट, अब बराबर के लिए फलन का मान, तो बराबर वाला कौन है, ऊपर के ना बराबर है, यही ना बड़ा या बराबर, तो बराबर के लिए हो एक्स प्लस वन, लेकिन हम एक्स के जगह क्या रखेंगे एक, अब हो जाएगा एक प्लस एक बराबर कितना हो जाएगा दो।
हाँ।
बताइए L H limit R H limit और फलन का मान सेम आ गया, तो लिखेंगे चूंकि एल एच लिमिट, थोड़ा ये भाषा लिख दीजिएगा, एल एच लिमिट बराबर R H limit बराबर एफ एक, समझ रहे हैं ना, L H limit R H limit बराबर एक्स एफ एक, अतः फलन संतत है।
हाँ। R H limit
और जब फलन संतत होता है, यहाँ पे लिखते हैं इसलिए फलन संतत है, और जब फलन संतत होता है तो इसके असंतत का कोई बिंदु नहीं होता, तो अंतिम में लिख सकते हैं अतः इसके,
का कोई असंतत बिंदु नहीं। कोई बिंदु नहीं। असंतत असंतत का कोई बिंदु।
इसके असंतत का कोई बिंदु कोई बिंदु नहीं है। बड़े आराम से आप लिख सकते हो, इसका संतत का कोई भी बिंदु नहीं है। तो ये रहा आपका प्रश्न। तो पूछ रहा था फलन का असंतत बिंदु कितना है, तो असंतत बिंदु क्या होगा? कोई बिंदु इसका संतत नहीं होगा क्योंकि फलन संतत है। तो ये रहा सवाल नंबर पाँच। थोड़ा जल्दी से खाली कर लेते हैं, हम छठा देखने वाले, जल्दी खाली करिए। पांचवा देख चुके हैं, अब थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर छः देख लीजिए, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। छः नंबर देखिए, ज़्यादा मात्रा में सवाल देखिए, आपको अनुभव बनेगी। छठा नंबर सवाल है एक्स क्यूब माइनस थ्री और x x square plus one, ये है। तो ठीक है, क्या हो रहा है? ये जो है एक्स क्यूब माइनस थ्री, ये है एक्स छोटा या बराबर है दो से, और इसमें एक्स बड़ा है दो से, और हमें पूछ रहा है क्या? हमें पूछ रहा है असंतत बिंदु क्या होगा इसका। ध्यान दीजिएगा सारे बंदे, सारे सुनिए, ध्यान दीजिए। ये मेरा फलन है और असंतत बिंदु पूछ रहा है। तो बताइए सबसे पहले ब्रेकिंग पॉइंट क्या है इसका?
दो।
दो। तो हम सबसे पहले लिख लेते हैं x बराबर दो पर ही हम लोग को चेक करनी है ब्रेकिंग पॉइंट पर ना। एक बार एल एच लिमिट, एक बार आर एच लिमिट, एक बार फलन का मान। तो शुरू हो जाइए। सबसे पहले आप एल एच लिमिट देख रहे हो, एल एच लिमिट है लिमिट एक्स टेंस टू दो माइनस, क्योंकि ब्रेकिंग पॉइंट ही नहीं देंगे यहाँ पे, एक्स टेंस टू दो माइनस। अब हम सूटेबल फलन रखते हैं एक्स टेंस टू दो माइनस, और सूटेबल फलन रखिए। दो माइनस का मतलब होता है दो से छोटा के लिए कौन सा फलन है, ये ना है, एक्स छोटा है दो से, तो ये ना फलन है। तो फलन है एक्स क्यूब है कि एक्स स्क्वायर है, x cube minus तीन, ये रहा फलन मेरा।
X Q
अब क्या करिएगा, फलन का मान बैठा लीजिए, समझ रहे हो ना। आप मान बैठा लीजिए, यहीं पे साथ में बैठा लेते हैं। दो बैठाइए, कितना हो जाएगा, दो बैठाने के बाद अगर दो बैठाते हैं तो दो का पावर थ्री माइनस तीन बराबर कितना होगा,
पाँच हज़ार।
दो का पावर तीन, आठ में से तीन गया तो पाँच, तो कुल मिला एल एच लिमिट कितना निकला आपके पास, पाँच। अब जब एल एच लिमिट पाँच निकला, अब आर एच लिमिट देखते हैं। अब यहाँ पे सीधे लिखिए R H limit, R H limit, तो आर एच लिमिट क्या होता है, limit x tends to two plus और फलन, ये मेरा आर एच लिमिट, ध्यान दीजिएगा, x tends to two plus. अब आप सूटेबल फलन चूज कीजिए दो प्लस के लिए,
दो x बड़ा
x tends to two plus के लिए सूटेबल फलन चूज कीजिए, कौन सा है, दो प्लस मतलब दो से बड़ा के लिए कौन सा फलन है, ये ना, तो x x square plus one, ये ना।
बराबर
अब आप लिमिट का मान बैठा लीजिए, लिमिट का मान बैठाइए, तो दो बैठाते हैं तो कितना हो जाएगा मेरा, दो का स्क्वायर प्लस वन बराबर कितना हो जाएगा, दो दो चार एक पाँच, एल एच लिमिट भी पाँच और आर एच लिमिट भी पाँच, समझ रहे हैं ना, मतलब अभी तक L H limit R H limit बराबर है। तो अब हम क्या निकालेंगे, तो नाउ अब हम निकालेंगे फलन का मान, तो एफ टू, एफ़ टू निकालेंगे ना, तो एफ टू निकालते हैं।
फलन का टू
टू मतलब बराबर वाले के लिए कौन फलन है ये ना, तो इसमें हम एक्स के जगह पे टू बैठाएंगे, तो बताओ टू का पावर क्यूब माइनस तीन, ये भी आपको पाँच ही निकलेगा।
पाँच जो
आप बताओ एल एच लिमिट पाँच, आर एच लिमिट पाँच, फलन का मान पाँच।
पाँच।
तो थोड़ा भाषा लिखेंगे, चूंकि
R
एल एच लिमिट
R
बराबर है
L R
आर एच लिमिट और बराबर है फलन के मान अर्थात एफ टू पे, इसीलिए यह फलन क्या है, इसीलिए फलन एफ जो है, फलन एफ संतत है, फलन एफ संतत है, और जो कि फलन संतत है इसलिए उसका संतत का कोई बिंदु नहीं है।
संतत संत कोई बिंदु नहीं है।
तो आप सीधे क्या लिख सकते हो, अतः असंतत का,
छोड़ दीजिए। कोई
असंतत का ऐसे लिख देते हैं, असंतत का कोई बिंदु नहीं है, कोई बिंदु नहीं है। ध्यान से रखिएगा। तो ये रहा प्रश्न नंबर छः, लिख लीजिएगा तुरंत हम देखते हैं। हाँ लेकिन थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, अभी तक तो सिंपल सिंपल फलन मिल रही है, आगे जाकर उटपटांग फलन भी मिलेगी जिसका डायरेक्ट लिमिट नहीं पुट कर सकते, तो उसके लिए भी हम लोग देखने वाले हैं। तो थोड़ा इसको नोट कर लीजिए जल्दी। तो देखिए सात नंबर में आपका फलन जो है वह कुछ ऐसा है, ध्यान से, आपका फलन है x के पावर दस माइनस वन और एक्स स्क्वायर। ये x के पावर दस माइनस वन जो है वो x छोटा या बराबर है एक से इसके लिए है, और इसमें x बड़ा है एक से इसके लिए है। और हमें पूछ रहा है क्या, असंतत बिंदु, असंतत बिंदु बराबर हुआ। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये प्रश्न नंबर सात है, असंतत बिंदु पूछ रहा है। तो पता ही पहले ब्रेकिंग पॉइंट क्या है, एक है ना।
एक
तो सबसे पहले हम x बराबर एक पर ही ना काम करेंगे हो, x बराबर एक ही पर ना काम करेंगे, तो x बराबर एक पर सबसे पहले हम वही लोचा है एल एच लिमिट, क्या है L H limit, limit x tends to एक माइनस, और एक माइनस के लिए हम सूटेबल फलन चूज करेंगे। ध्यान से देखिएगा, लिमिट एक्स टेंस टू एक माइनस, और इसके लिए फलन बताइए, एक से माइनस के लिए कौन सा फलन है, एक्स छोटा एक्स है, ये फलन है, मतलब ये फलन है एक्स के पावर दस माइनस वन।
एक्स के पावर
अब आप मान बैठा सकते हो, मान बैठे, क्या मान बैठाएंगे, एक बैठाएंगे, तो एक का पावर दस और माइनस एक, तो एक का पावर दस बराबर भी एक होगा, एक में से एक घट के कितना हो जाएगा, जीरो, मतलब एल एच लिमिट मेरा निकला है जीरो।
एक्स के जगह पे एक
जब एल एच लिमिट जीरो निकला तो अब देखते हैं आर एच लिमिट कितना है, इसलिए अब हम आर एच लिमिट निकालते हैं। आर एच लिमिट है लिमिट एक्स टेंस टू एक प्लस और फलन बैठाएंगे, एक्स टेंस टू एक प्लस, बताइए तो एक प्लस एक से बड़ा के लिए कौन सा फलन है?
एक्स स्क्वायर
ये एक्स स्क्वायर ना है। अब आप इसका मान बैठाएं, एक्स की जगह पे एक बैठाइए, तो एक बैठाएंगे तो एक का स्क्वायर, तो एक का स्क्वायर कितना होगा? एक। एल एच लिमिट कितना निकला? जीरो। आर एच लिमिट कितना निकला?
एक
ये गड़बड़ा गई, मतलब L H limit R H limit के बराबर नहीं है, मतलब फलन क्या है?
असंतत
असंतत है। तो लिखेंगे चूंकि L H limit not equal to R H limit, इसीलिए फलन एफ कैसा फलन है?
असंतत
इसलिए फलन एफ असंतत है। और जब फलन असंतत है तो इसका असंतत में किस पर असंतत है?
एक पर
फलन असंतत है किस पर असंतत है? एक पर ना, तो इसका असंतत बिंदु कितना हुआ? एक। तो इसलिए लिखेंगे अतः असंतत बिंदु बराबर एक। समझ रहे हो ना, असंतत बिंदु पूछ रहा है तो इसका असंतत बिंदु निकला है। कोई लोचा नहीं। ये सवाल नंबर सात रहा, थोड़ा खाली करिए, जल्दी आठवां देखते हैं जल्दी से। साढ़े बंदे क्वेश्चन नंबर आठ देखिए। एफ एक्स बराबर ये जो है क्वेश्चन नंबर आठ कुछ ऐसा है, साइन एक्स बटा एक्स और नीचे में है एक्स प्लस वन। ये जो साइन एक्स बटा एक्स है ये है एक्स छोटा है किससे? एक से, और इसमें है एक्स बड़ा या बराबर है एक से, और हमें असंतत बिंदु पूछ रहा है बराबर व्हाट। ध्यान दीजिएगा। अब बताओ असंतत बिंदु पूछ रहा है हमें, ठीक है, और ब्रेकिंग पॉइंट क्या है सबसे पहले देखिए इस प्रकार ब्रेकिंग पॉइंट क्या है, ये आठ नंबर, हम लोग आठ नंबर का ब्रेकिंग पॉइंट चलिए तेरी के,
आठ नंबर बता रहे हैं। ज़ीरो है ब्रेकिंग पॉइंट। लफड़ा हो जाता है।
चलिए तो ये प्रश्न नंबर आठ है, ये प्रश्न नंबर इसको देखिए, इसका ब्रेकिंग पॉइंट कितना है सबसे पहले, तो इसका ब्रेकिंग पॉइंट है जीरो, तो x बराबर जीरो पर ही ना हमें चेक करना है, x बराबर जीरो पे चेक करना है हमें। तो एक बार एल एच लिमिट ध्यान देखिएगा, तो सबसे पहले हम लेते हैं L H limit. L H limit होगा limit x tends to zero minus और एफ एक्स, और सूटेबल फलन बैठाइए, x tends to zero minus के लिए सूटेबल फलन बैठाइए। जीरो से छोटा के लिए कौन सा फलन है, ऊपर वाला ना हो, साइन एक्स बटा एक्स।
साइन एक्स बटे एक्स
अब फलन चूज कर लिए, इसमें क्या करेगा, अब लिमिट बैठा दीजिएगा, एक्स के जगह जीरो बैठा दीजिएगा।
मतलब ज़ीरो एक्स की जगह पर ज़ीरो बैठा।
अब यहाँ पे एक लोचा है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा आप लोग सारे विद्यार्थी। अब एक्स की जगह पे जीरो बैठा दीजिएगा, ये नहीं करिएगा। अब एक्स की जगह पे जीरो बैठाएगा तो ये साइन जीरो बराबर जीरो हो जाएगा, और नीचे में जीरो, और जीरो बटा जीरो क्या होता है, अपरिभाषित।
ज़ीरो एक अपरिभाषित।
गौर से कीजिएगा, जैसे दो बटा दो कट के हो जाती है एक, पाँच बटा पाँच कट के हो जाती है एक, तो उसी प्रकार जीरो बटा जीरो कट के थोड़े ना एक हो जाएगी वो, जीरो बटा जीरो हो जाती है अपरिभाषित, समझ गए ना, इनफाइनाइट, ध्यान रखिएगा।
अनंत
और किसी भी संख्या हम लोग पढ़ चुके थे पिछले क्लास में भी, याद है आप लोग को, त्रिकोणमिति में भी हम लोग पढ़ चुके थे, ऊपर में कुछ भी हो अगर नीचे में जीरो हो ना तो उसका आंसर क्या होती है, अपरिभाषित, समझ रहे हैं ना, पिछले क्लास में देखे थे, ऊपर में कुछ भी हो लेकिन नीचे में क्या हो, जीरो, मतलब किसी भी संख्या में अगर हम जीरो से भाग देते हैं तो क्या प्राप्त होता है, अपरिभाषित, समझ रहे हैं ना।
परिभाषित। इन्फिनिटी।
अपरिभाषित मतलब आज तक इसको किसी ने परिभाषित नहीं किया, तो आपको कैसे निकला, समझ रहे हैं ना।
नहीं किया।
मतलब इस हिसाब से अगर हम लिमिट बैठाते हैं तो कट के हमको क्या आना चाहिए, अनंत। अरे भाई जीरो बटे जीरो क्या होती है, अनंत, हमको तो कट के क्या आना चाहिए, अनंत, फाइनली आगे बढ़ के अनंत होना चाहिए, लेकिन इसका आंसर अनंत तो हुआ ना, क्योंकि अनंत को कहते हैं अपरिभाषित, मतलब आज तक किसी ने इसको परिभाषित नहीं किया, तो आपको कैसे निकल गया अनंत, समझे ना।
नहीं।
तो अब यहाँ पे एक लोचा है, अभी तक जो सवाल देख रहे थे तो काफ़ी सिंपल था और काफ़ी ईजी था, बड़े आराम से काम तोड़ी के रिकॉर्डो नहीं किए थे। हाँ।
ओह फिर रिकॉर्ड नहीं किया क्या?
हम्म, हम्म।